क्या आपने कभी सोचा है कि मिश्री बनाने में धागा क्यों जरूरी होता है? आज हम इस रहस्य का पता लगाएंगे. जब चीनी का गाढ़ा सिरेप तैयार किया जाता है, उसमें धागा डालते हैं. आप सोच रहे होंगे, ये धागा क्यों? धागा क्रिस्टलाइजेशन की शुरुवात करने में मदद करता है. थंडा होते समय, धागा चीनी के अनों को सनलगन करने के लिए एक थोस सता प्रदान करता है. इससे क्रिस्टल जल्दी और सटीक बनते हैं. इससे क्रिस्टल का आकार और गुणवत्ता नियंत्रित होती है. धागा क्रिस्टलाइजेशन की दर को भी नियंत्रित करता है, जिससे क्रिस्टल धीरे-धीरे और स्थिर रूप से बनते हैं. यह सुनिश्चित करता है कि मिश्री की सुसंगत्ता और स्थिर्ता बनी रहे धागा क्रिस्टल को एक समान रूप से जुड़े रहने में भी मदद करता है जिससे मिश्री का रंग और गुणवत्ता सर्वुत्तम रहती है